गुद मॉर्णिंग स्टुड़न्ट कल हम लोगों ने प्रॉबिबिलिटी के अंदर कुछ सम किये थे चलो आज इजरा आगे बढ़ते मैंने आपको जो क्वेश्चन सेंड किये थे वो क्वेश्चन के अंदर यानि कि फर्स नमबर हमारा हो गया सेकंड नमबर हो गया हम लोग आए थर्ड नमबर के अंदर चलो थर्ड नमबर का क्वेश्चन देखो ऐसा सम आपकी टेक्सबुक के अंदर भी है जो आपको होमवर्क में मिलने वाला है बराबर है थर्ड नमबर देखो अब बैग कंटेंड ओरेंज फ्लेवर्ड केंडिस ओनली कभाई एक बैग है वो बैग के अंदर केंडी है बट सारी केंडी कौन से फ्लेवर की है बही और है यान कि रही इसके दो मतलब बन सकते है रही का मतलब अगर निकाले तो कोई परसन का नेम भी बन सकता है यान कि सपोस्स मैं वास निकल रहा हूं और वह बैग के अंदर देखे बगर हाथ डालके एक केंडी बाहर निकालता हूं तो what is the probability that C take out नमबर वन ओरेंज फ्लेवर्ड केंडी और नमबर टू लेमन फ्लेवर्ड केंडी यानकि दो इवेंट की हमें probability find करनी है अभी तक हमने जितने भी sum किये वो सभी के अंदर कोई न कोई नमबर आता था बट यह इखी sum ऐसा है जिसके अंदर कोई भी नमबर प्रेजन नहीं है सिर्फ डाइरेक्ट sum है तो कैसे करेंगे दो स्टूडन सबसे पहले यह question के अंदर आप लोग probability का formula लिखोगे लिखो probability का formula थार्ड नमबर question करते हैं probability का formula लिखो कबई probability is equal to number of outcomes upon total number of outcomes चलो first number first number कों साइस के अंदर orange ने वर्ड केंदी तो स्टूडन अभी तक हमने जो sum के उसमें नमबर आते थे इसके अंदर ऐसा कोई भी नमबर नहीं है बट बैग के अंदर सारी candy कौन से फ्लेवर की यह देखो तो औरेंज फ्लेवर की यानि कि आप आख बन करके भी अंदर हाथ डालोगे तो आपके हाथ के इंदर जो केंडी आने वाली है वो कौन से आने वाली है भई औरेंज फ्लेवर की आने वाली है यानि कि क्या लिखेंगे इन बैग इन बैग ऑल केंडिश लाली है बाली है उजी फ्लेव माव लृट इंदता prawda भी आने लिखेंगे वाली है निए वाली है पारी है वाली हैट ल dependence औरेंज फ्लेवर की आप कोई भी केंडी बार निकालोगे वो औरेंज फ्लेवर की होगी यानि कि सपोस्ट पचास केंडी है अंदर पचास की पचास कौन सी यह भै औरेंज फ्लेवर यानि कि इसकी प्रॉबिलिटी कितनी बनेगी भै वन बनेगी चलो सेकंड नमबर क्विश केंडी अब देखो बैक के अंदर सारी केंडी कौन से फ्लेवर की ये भई औरेंज फ्लेवर की लेमन फ्लेवर की एक भी केंडी नहीं है मिल्स ये जो इवेंट है वो कौन से ये भई इंपॉसीबल इवेंट और इंपॉसीबल इवेंट की प्रोबिलिटी अल्वेस कितनी होती है जीरो होती है तो क्या लिखेंगे देर इस देर इस नो लेमन फ्लेवर केंडी इंद बेड इस प्रोबिलिटी इस जीरो अब इसकी प्रोबिलिटी कितनी हो जाएगी जीरो ये क्विश्वन के अंदर आपको ऐसे स्टूडन क्या करना है वही लिखना है बोलो लिख पाओगे ऐसा क्विश्वन आ है तो लिख डालो आप लोग भी फिर वुमबर के अंदर एक क्विश्वन दूँ चलो हो गया अब जरहा आपकी टेक्सबुक के अंदर पेज नमबर थ्री जीरो एट निकालो स्टूडन टेक्सबुक को हाथ में रखना है, बराबर अपने पास में ही रखना है, जब तक मैं सॉल हो, टेक्सबुक साथ में रखनी है, क्योंकि सिमिलर सम होगे, वो होमवर्थ में मिलेंगे, चलो, पेज नमबर 301, उसके अंदर, क्वेशन नमबर 6 देखो, वो आपको HW में करना है, एक्सेसाइस 15.1, पेज नमबर 301, क्वेशन नमबर 6, इसका उल्टा है, इसके अंदर क्वेशन केंडी थी वही, ओरेंज फ्लेवर की थी, बराबर है, अब आपके पास जो क्वेशन है, शिक्स नमबर देखो, बैग कंटेन लेमन फ्लेवर्ड केंडेस अनले, मालिनी टेक आउट वन केंडी विधाउट लूकिंग इंटो देग, वट इस देप्रोबिलिटी थी टेक आउट, नमबर वन एं ओरेंज फ्लेवर्ड केंडी, ओरेंज फ्लेवर की एक भी केंडे नहीं है, यानि कि ये वाला उपर आएगा, ये वाला नीचे आएगा, तो क्या लिखें लिखेंगे, there is no orange फ्लेवर केंडी इन बैग, so its probability is कितनी आएगी भाई, जीरो, सेकंड नमबर कोंसी है, लेमन फ्लेवर्ड, ये वाला स्केटमेंट सेकंड नमबर में आएगा, क्या लिखेंगी, in a bag, all candies are lemon फ्लेवर्ड, so its probability is 1, तो सिक्स नमबर का क्वेस्चन, आपको हो नमबर के अंदर करना है, clear, चलो अब जरा आगे बड़े, चलो अब हमारे 1, 2, 3, 4, 5 नमबर तक के question, sorry 5 नमबर बागी है, ऐसा भी एक question आपके textbook के अंदर है, चलो 5 नमबर करते हैं पहले, 5 नमबर का question पड़ो, चलो 5 नमबर का question देखो, अब कार्टून कंसीस्ट अप हंड्रेट ट्राउजर, कभे ये कार्टून है, बैग या तो बॉक्स, उसके अंदर हंड्रेट ट्राउजर है, तो जो भी information है, हम लोग लिखते लिखते जाएंगे, कभे फिप्थ नमबर का question, टोटल ट्राउजर, फर्स्ट क्या लिखेंगे student, टोटल ट्राउजर, कितने है बैए, हंड्रेट, चलो, सेकंड क्या है बैए, अफवेज, 73 आर गुड, तो क्या लिखेंगे, गुड ट्राउजर, कितने है बैए, 73, फिर पहले है, माइनोर डिफेक्ट, कभे बैए, माइनोर डिफेक्ट कितने हैं बहें प्रैल फिर 15 हैव मेजर डिफेक्ट मेजर डिफेक्ट वाले ट्राउजर ऐसा एक्विशन आपकी टेक्स्बुक में है होमबर्क में मिलने वाला है इसको अच्छे से द्यान डखेंगे मेजर डिफेक्ट वाले कितने है बहें फेप्टे ये तीनों का प्लस करोगे टोटल हंड्रेड ट्राउजर हो जाएगे अब अच्छे से समझो क्विशन कनू अ ट्रेडर या पर एक ट्रेडर है कनू भाई ना ट्रेडर एक ट्रेडर वाले ट्रेडर है उनको वो क्या करती है बहें रिजेक्ट करती है मिस जो ग्राहक है जो customer है उसको वो good वाले भी दे देती है और minor effect दोनों को mix करके वो क्या करती है भई दे देती है याने कि थोड़े cheater की समकी है बराबर है ऐसी नहीं है बट थोड़ा मजाक मस्ती हो जाए one trouser is drawn at a random from the cartoon what is the probability that चलो question देखे अब समझ में आया कब यह कनू सिर्फ good quality के select करता है राधा major वाले निखाल देती है यानिकि यह दोनों का plus करना पड़ेगा ब्राबर है तो चलो पहले probability का formula डाल दो probability is equal to number of outcomes upon total number of outcomes चलो फर्स्ट नमबर लिखो उसमें question है ready made आपके पास नमबर वान इट इस acceptable by कनू कब यह कनू को accept हो उसकी probability find करनी है कनू दो कौन सिर्फ करता है घुड को लेडिगे तो क्या लिखेंगी पी ये इस इक्वाल टू 73 अपन हंड्रेड इस इक्वाल टू 0.73 आगे डायरेक्ट अंसर सेक्डन नमबर है इस एक्सेप्टेबल टो राधा देखो राधा कौन से डाइक के सिलेक नहीं करती है major डेफेक्ट वारे याली कि वह क्या करती है तो 73 प्लस 12 कितना हो जाएगा 85 क्योंकि वह सेफ मेजर्ड इफेक्ट वाले पर्चेस करते नहीं है यानकि गुड क्वालिटी भी पर्चेस करती है इसकी प्रचेस करती है इसकी प्रबबिलिटी क्या बनेगी भाई पीबी इस इक्वाल टू 85 अपॉन हंड्रेड इस इक्वाल टू 0.85 बोले ऐसा सम कर सकते हो आप लो आपके टेक्स्बुक में इसे जूंड कर होंबर के अंदर दे दो पले इसको पूरा करो तब तक मैं ठाइ ओू इस के लिदा तक हा आपके लिए। देखो page number 306 पहले homework की सम आपको देदू student यानि कि गड़ी गड़ी आपको textbook घुमानी न पड़ी चलो page number 306 निकालो textbook की अंदर वहाँ पर example number 12 देखो same इसके जैसा है कब यह cartoon consist of 100 shirt out of which 88 are good यानि कि good quality के 88, 8 have minor defect, minor defect 8, major defect कितने है वहाँ 4 Jimmy a trader will only accept the shirt which are good, good type के कनू के जैसे बराबर है TA is equal to क्या आएगा भई good quality के 88, 88 upon 100, 0.8 है और सुझाता another trader will only reject the shirt which have major defect, major defect वाले निकाल देती है यानि कि good और minor दोनों purchase करती है यानि कि 88 plus क्या करना पड़ेगा 8 is equal to 96 यानि कि example number 12 आपको homework के अंदर solve करना है बराबर है कर पाओगे 4 अब ज़रा homework equation लेलो बराबर है देखो page number निकालो 298 298 page number निकालो example number 2 homework के अंदर करना है टोटल बॉल होगे देखो और red बॉल, blue बॉल, yellow बॉल तीनो एक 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 बॉल है red बॉल एक है, green बॉल एक है, blue बॉल एक है और yellow बॉल एक है बराबर टोटल बॉल कितने होगे, 3, तीनो की probability, पहले formula डालोगे और फिर probability पाइन करोगे yellow बॉल की कितनी होगे, 1 upon 3, red बॉल की कितनी होगे, 1 upon 3, blue बॉल की probability कितनी होगे, 1 upon 3 फिर, एक्जांपल नमबर 3, एक्जांपल नमबर 3 देखो, सपोज वी थो, डाइस सवंग्स, डाइस सवंग्स आई तो क्या लिखोगे, कभे दा आउटकम्स आर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, पहला ही सब मैंने ये वाला कराया था, बराबर, एक्जांपल नमबर 3, वंबर के इंदर करन आएं, फिर, एक्जांपल नमबर 4, हुमवर्क के इंदर करना है, काड़ वाला है, काड़ वाले सारे सम्मेने आपको कराये है, बराबरे, एक्जांपल 4, हुमवर्क में करोगे, फिर, एक्जांपल नमबर 8, कल ऐसा सम्म कराये था मैंने, देखो, बॉक्स कंटेंट 3, ब्ल्यू, 2, वाइट, एंद 4, रेड मारबल, एक कराये थे, एक्जांपल नमबर 8, हुमवर्क में करोगे, फिर, 12 नमबर हुमवर्क में आ गया, फिर, एक्जांपल 15.1, देखो, 6 नमबर मैंने आपको हुमवर्क के अंदर दे दिया, 8 नमबर, 15.1 का क्वेश्चन नमबर 8, हडबल्यू में करना है, बराबर है, फिर, 9 भी आप कर सकते हो, बॉल वाला है, मारबल वाला है, दोनों आइमपी सह में, 8 को भी आइमपी करो, 9 को भी आइमपी करो, बागी जो बचे हो मैं करा, तो आप चिंदा मत करो, 8 नमबर, हडबल्यू, 9 नमबर, हडबल्यू, फे, 13, 13 नमबर, हडबल्यू, 12 नमबर भी हडबल्यू कर दो, क्योंकि उसके जैसा अभी सम में कराता हूँ, आपको जो मैंने फोटो सेंड किया, उसके इंदर ऐसा सम है, बराबरे, 12 नमबर भी हडबल्यू कर दो, 13 नमबर भी हडबल्यू कर दो, चालो, फेर, 16 नमबर, क्ल ऐसा एक सम कराया था, गुड बॉल्पेन वाला, बराबरे, टोटल बॉल्पेन, 132, बराबर, स्वारी, डिफेक्टी बॉल्पेन, 12, ऐसा इंफर्मीशन लिखेंगे, 12 डिफेक्टी पेन आर एक्सिदेंटली मिक्स्ड विथ 132 गूड वन्स, त्यानकि डिफेक्टी बॉल्पेन 12, गूड बॉल्पेन 132, टोटल बॉल्पेन दोनों का प्लस करोगे, टोटल 144 मिलेगी, और आपको प्रबैबिलिटी जिसकी फाइंड करने है, किसकी फाइंड कर लोगे, डिफेक्टी की भी फाइंड करोगे, गुडवन की भी फाइंड करोगे, बरबरे, फिर, चलो बागी के सम मैं आपको कराऊंगा, बरबरे श्टुडट, इतने सम आपको खुद हूमवर्क के अंदर करने हैं, चलो बाई, जो हुमवर्क में सम दिये, वो करपा होगे कि नहीं करपा होगे, अब जरा आगे बड़े हम लोग, जो मैंने पेज़ेंड किया था, उसमें, वन, टू, त्री, फोर, फाइज, फाइज, नमबर तक हो गए, बरबरे, चलो, सेक्स नमबर का क्वेश्चन देखो उसके अंदर, सेक्स नमबर का एक टेबल है, कभई मार्क उप्तेइंग बाई, 50 स्टूड़न्ट फ्रोम हंड्रेड, आर एज फॉलो, कभई 50 स्टूड़न्ट को हंड्रेड में से, जो मार्क मिले, वो नीचे है, कभई 0 to 34 मार्क उप्तेइंग करने वाले एक स्टूड़न्ट है, 35 to 50 मार्क उप्तेइंग करने वाले नाइन स्टूड़न्ट है, 51 to 70 मार्क उप्तेइंग करने वाले 14 स्टूड़न्ट है, 71 to 90 मार्क उप्तेइंग करने वाले 11 स्टूड़न्ट है, 91 to 100 वाले 8 स्टूड़न् और नीचे 5 question हैं उनकी हमें probability find कर दिये बट उससे पहले वो 5 question की probability find करें उससे पहले आप लोग formula लिख दो table बनाने की कोई जरुरत दिये मैंने आपको बोला है जो homework की notebook है इसके अंदर question compulsory लिखना है अभी video notebook के अंदर direct काम करेंगे आपके पास question है बराबरे चलो पहले probability का formula लिख दालो formula compulsory लिखना है क्योंकि उसका half mark है student बराबरे पहले probability का formula लिख दालो probability is equal to number of outcomes upon total number of outcomes चलो फर्स्ट नमबर है बीलो थर्टीफोर जरा देखो तो बीलो थर्टीफोर टोटल स्टुड़न पचास है ध्यान रखना है student चलो बीलो थर्टीफोर थर्टीफोर से कम आये हो table के अंदर देखो तो 0 to 34 के अंदर कितने student है 8 student तो क्या रिखेंगे there are total 8 student get below 34 marks ऐसे statement लिखेंगे देखो below 34 34 से कम मार्क मिलो ऐसे कितने student है table में देखो के पता चलेगा 0 to 34 में 8 student आते चलो इनकी probability करें तो PA is equal to क्या बनेगा भई 8 upon 50 बराबर cut कर दे तो 24 जा 225 जा answer आया हमारा 4 upon 25 और decimal में convert करना चाहो डेसिमल में convert करना चाहो तो नीचे 50 है 100 में पहुचने के लिए 2 से multiply करो तो 0 point नीचे 2 से multiply करो तो उपर भी 2 से multiply करना पड़ेगा बट आपकी सेहत के लिए अच्छा है बराबर decimal में convert करने की ज़र्राद नहीं है चालो second number लिखो चालो second number question कौन सा है भी between 71 to 90 अब जहरा देखो तो 71 से लेके 90 तक में कितने student है यह पूरा करके देखो टेबल के इंदर देखो आप लोग नजर करो कितने student है भाई 11 student तो क्या लिखेंगे there are total 11 students short form लिखेंगे वेराबरे चलो इसकी probability पाइंड करे pb is equal to क्या होगा भई 11 upon 50 इतना रखो तो भी चलेगा decimal में convert करना है तब 52 जा 100 फोर स्टांडर्ड याद करो फोर स्टांडर्ड में करता थे ऐसे multiply करके यह पर 2 से multiply करो तो उपर भी 2 से करो तो 22 upon 100 होगा आंसर आएगा कितना भई 0.22 या पर आंसर आएगा 0.16 न लिखो decimal में तो चलेगा इतना रखो गे तो भी चलेगा चलो थर्ड नंबर more than 70 more than 70 70 से ज्यादा तो जरा नजर करो तो 70 से ज्यादा यानिकी देखो 71 to 90 और 91 to 100 दोनों स्टूड़न्ट लेने पड़ेंगे कौन से कौन से लेने पड़ेंगे 71 to 90 वाले और 91 to 100 वाले यानकी 11 प्लस 8 करना पड़ेगा तो क्या लिखेंगे there are there are total 11 plus 8 is equal to कितना होगा 19 students चले इसकी probability फाइल करें PC is equal to क्या होगा भई 19 अपॉन 50 अभी मैंने आपको बोला इतना रखो तो भी चलेगा decimal में convert करना है तो इसको 2 से multiply करो तो उपर भी 2 से multiply करो तो 38 होगा 38 अपॉन 100 आंसर क्या बनेगा भई जीरो पॉइंट थ्री एंग बनेगा है जब नेक्स विश्चोन है फोर्थ नमबर लेस देन और इकवर्ड टू फिप्टी चालो फोर्थ नमबर कॉंसा है स्टुडन लेस देन और इकवर्ड टू फिप्टी फोर्थ नमबर लिखो लेस देन और इकवर्ड टू फिप्टी चालो पचास से पचास की इकवर्ड में उसे कम तो कौन से कौन से आउटकम्स लेने पड़ेंगे जीरो टू फिप्टी फोर वाले और फिप्टी वाले यानि कि ये दोनों जो है वो पचास से कम है यानि कि क्या लिखेंगे देर आर टोटल क्या बनेगा भै एट प्लस नाइन इस एकवर्ड टो 17 स्टूड़न्स चलो इसकी प्रबेब्ली डीफाइंड करें पीडी इस एकवर्ड टो 17 अपॉन फिप्टी चलो टू से मल्टिप्लाइ करें तो कितना आएगा भै 17 टू जा 34 अंसर बनेगा 0.34 3 फोर या तो 34 बरबरे डेसिमल में न लिखो तो भी चलेगा टेंचन लेनी की कोई जरुराथ नहीं ओनले 17 अपॉन फिप्टी लिखो के तो भी चलेगा बट मेरा काम सब कुछ सिखाना है चलो लास्ट नमबर या फीप्थ नमबर M.O.90 चलो 90 से ज्यादा तो कौन से लेने पड़ेंगे स्टूडन 91 to 100 वाले बरबरे 90 से ज्यादा तो 91 to 100 के टेबल में देखो तो कितने स्टूडन का आते हैं यह भी एट स्टूडन्ट या पर स्टूडन्ट लिखेंगे क्या लिखेंगे देर आर टोटल एट स्टूडन्स चलो इसकी प्रबिब्लिटी फाइंड करें एट अपॉन फिफ्टी टू से मल्टीप्लाइ करें तो एक टूजा 16 होगा और नीचे 100 वा तो 0.16 कब हैं डेसिमल में कनवर्ट करना है तो डिवैट करने की जुरत नीचे 50 है फिफ्टी टू जा हंडरे टूपर भी टू से मल्टीप्लाइ करो 16 अपॉन अपॉन हंडरे 0.16 क्वेश्चा नम्बर 7 हमारा हो गया था क्वेश्चा नम्बर 8 कोईन वाले में मैंने आपको करा दिया था आए हम लोग क्वेश्चा नम्बर 9 के अंदर बरबर हैं गया यह सभी की प्रेक्टिस करते रहना है ऐसा टेबल वाला संभी पेपर के अंदर आ सकता है और आपको आना चाहिए चलो क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर जाओ भी ऐसा एक 12 नंबर का क्वेश्चन में आपको होमवर्ग के अंदर दिया आपकी टेक्सबुक में से चलो एक पोर्शन होता था इसके अंदर एक क्या करता था जो हीरो होता था वो कोई नंबर के उपर पैसे लगाता था फिर वो चकेड़ा क्या करता था गुंता रहता था इसके अंदर एक छोटा सा बॉल आता था और लाश्ट में सपोज हीरो ने 8 के उपर पैसे लगाए किसके उपर भई 8 के उपर और वह बॉल गुमता गुमता 8 वाले होल के इंदर गीर गया तो समझो उसको जो भी पैसे लगाए उसके 8 time money return मिलेंगे उसको क्या बोलते है गेम अपचेंस बोलते and there are equally likely outcomes what is the probability that will point 8 अब देखो यह circular dial है वो dial के उपर जो number है वो number कौन से भई 1 से लेके 12 तक के number है बराबर है 1 से लेके का तक के number है भई 12 तक के number है और different 5 event की हमें probability find करनी है बराबर एकदम easy question है इस question solve करे उससे पहले probability का formula लेख दो formula लेखो फिर solve करते है अब एक probability is equal to number of outcomes upon total number of outcomes चलो फर्स्ट नमबर है और 7 फर्स्ट नमबर कौन सा है बे ऐसे 7 तो आपके पास जो circular dial है डायल के इंदर देखो तो 7 कितनी बार आता है only one time आता है कि नहीं आता डायल के इंदर 7 only कितनी बार आता है one time यादि कि इसकी probability क्या बनेगी पी ए इसमें कोई statement लिखने की जरुरत नहीं है पी ए इस इकवा टू क्या बनेगा seven one time आता है और total number of outcomes हमारे कितने है student 12 यादि कि इसका answer बनेगा one upon 12 अच्छे से समझ लेना क्योंकि टेक्सबूक में से एक सम मैंने आपको homework के इंदर दिया है चरू सेकंड नमबर लिखो a number greater than nine सेकंड नमबर लिखो सेकंड नमबर के है वे a number greater than nine अब ज़रा देखो तो one two twelve में nine से greater number कौन से ten eleven पे आती है आपर statement लिखेंगे कब है नमबर greater than nine are ten eleven twelve तीन नमबर बने इसकी probability फाइंड करे pb is equal to three upon twelve कट कर दे तो आंसर आएगा one upon four आएगा three four जाट ट्वेल कट कर देना है चलो थर्ड नमबर है एन ओड नमबर एन ओड नमबर अब जरा नजर करो तो आपके पास one two twelve नमबर है उसमे ओड नमबर है वो लिखने कब है इसके जैसे कब है क्या लिखेंगे ओड नमबर आएगे ओड नमबर आएगे ओड नमबर कौन से श्टूड़न चालो फोर्थ नमबर का क्विस्चन देखो एन इवन नमबर कर सकते हो फोर्थ नमबर का क्विस्चन है एन इवन नमबर चालो इवन नमबर कौन से तो one two twelve में इवन नमबर लिखो एन इवन नमबर आर कौन से बनेंगे 2, 4, 6, 8, 10, 12 तो क्या लिखेंगे PD is equal to क्या बनेगा भई 6 upon 12 is equal to answer हमारा क्या बनेगा भई 1 upon 2 बनेगा एक दम easy question है कि नहीं चला फीप्ति नबर और नमबर less than 5 और नमबर less than 5 5 से कम तो 1, 2, 12 में 5 से कम नमबर कौन से है तो लिखेंगे नमबर less than 5 आर कौन से बनेगे भई 5 से छोटे नमबर 1, 2, 3, 4 तो PE is equal to 4 upon 12 कट कर दो 4, 3 is our 12 अंसर आएगा 1 upon 3 तो स्टुडान मेरे पास जो बोक थी मैंने आपको जो ऐसा मेंट सेंड किया था उसके इंदर जो क्वेशन थे वो पूरे हो गए अब ज़रा हम लोग आपकी खुद की टेक्स बुक के अंदर जाएगे पहले इसको पूरा कर लो फिर आपकी टेक्स बुक के अंदर हम लोग जाते चलो हो गया अब ज़रा आपकी टेक्स बुक उपन करेंगे टेक्स बुक के अंदर पेज नमबर 308 निकालेंगे टेक्स बुक के अंदर पेज नमबर 308 निकालेंगे बरबरे शुडाण क्वेशन नमबर 1 की ब्लेंक देखेंगे क्वेशन नमबर 1 complete the following statement नमबर 1 probability of an event A plus probability of event not A is equal to ब्लेंक इसको short form में student ऐसे भी लिखते है पेपर के अंदर आ सकता है इसको खास द्यांदकना है PE plus PE bar bar उपर is equal to blank देखो एफ इवेंटी की probability और not eventी की probability देखो एफ प्रोबिलिटी इसको complementary event भी बोलते क्या बोलते हैं student कॉम्प्लीमेंटरी इवेंट और ये दोनों की probability PE plus PE bar always कभई इवेंट और उसकी complementary event दोनों की probability इवेंटी आलवेज कितनी होगी भै इसको खास याद रखोगे ये बहुत सारे लास्ट में चैप्टर के इन में बहुत सारे MCQ solve करने है इसके अंदर इसका use करना है कभई event और उसकी complimentary event दोनों का plus कितना होगा भई 1 अनके first blank का answer आएगा 1 चलो second number the probability of an event that cannot happen is blank कभई event कभी भी होती ही नहीं like hundred mark के paper के अंदर 101 mark कभी भी आसकता नहीं है यानके ऐसी event को other word में क्या बोलते है impossible event भी बोलते है क्या बोलते है impossible event और impossible event की probability always कितनी होती है 0 यानके blank answer आएगा 0 and such an event is called blank उसकी second blank के अंदर answer आएगा impossible impossible event चलो थर्ड नंबर देखो the probability of an event that is certain यानकि कोई event certain है like मैं बोलू आपको the sun rise in the east ये certain event है the sun sat in the west ये certain event है जो बोर्न होता है उसकी मृत्य होती है certain event है ये सारी event है certain event तो स्टुड़न्ट सर्टें इवेंट की probability always कितनी होती है one होती है कितनी होती है भई अईसी event को क्या बोलती है स्टुड़न्ट शॉर इवेंट अच्च ये शॉर इवेंट और उसको क्या बोलती है भई सर्टेंड इवेंट बोलती है clear चाला fourth नमबर most IMP है the sum of the probabilities of all the elementary events of an experiment is blank ये सारी ब्लेंग के IMP है कभई कोई भी event आपने एक experiment किया कोई को टॉस्ड किया बरबर है स्टुड़न कोई को आपने टॉस्ड किया कभई अलग-अलग event आपको मिले अलग-अलग event की probability मिले वो सभी probability का अगर आप प्लस करोगे तो always उसका प्लस कितना होगा 1 लाइक पहला statement लिखा PE प्लस PE बा event और उसकी complementary event दोनों का प्लस always कितना होगा 1 same कोई भी experiment करो experiment के दर जितनी भी event मिले वो event की आप probability find करो तो probability last में कितनी आएगी सभी probability का प्लस कितना होगा 1 होगा लाइक के blank का अंसर आएगा 1 इसको most IMP कर दो चालो fifth number the probability of an event is greater than or equal to blank का से रखोगे कोई भी event की probability किससे बड़ी और equal होती है तो 0 से and less than or equal to blank किससे छोटी होती है 1 से कोई भी event की probability 0 या तो 0 से बड़ी होती है और 1 या 1 से छोटी होती है इसको symbol में क्या लिखते है student कब है 0 less than equal to pk less than equal to 1 तारिके कोई भी event की probability 0 या 0 से बड़ी और 1 या 1 से कैसी होती है less होती है clear student कोई भी event की probability probability जीरो या जीरो से बड़ी और 1 या 1 से कैसी होती है less होती है आज के लिए इतना रखते है अब कल आपकी टेक्सबूक लेकर बैटनी है इसके अंदर जो भी साम है हम लोग ट्राइ करेंगे कि पूरे कर सके ऐसा ट्राइ करेंगे बड़ाबर तो कल अपनी टेक्सबूक साथ में लेकर बैटनी है जो सम आज मैंने आपको होमवर्क के अंदर दिये वो आज ही होमवर्क के अंदर हो जाने चाहिए ऐसा नहीं है कि वह सर हमारे सामने नहीं है तो हम लोग होमवर्क नहीं करेंगे तो चलेगा आप अपना नुक्सान करोगे मैं तो अपना काम कर देता हो ओनलाइन के अंदर सबसे ज्यादा सबसे बड़ी जिम्मेदारी स्टूडन की बनती है क्योंकि अगर अच्छे मार्क लाने है तो आपको मेरे से डबल मेनत करनी पड़ी समझ गई स्टूडन यानि की होमवर्क करने की जिम्मेदारी आपकी खुद की है इसलिए होमवर्क कमपल्सरी करोगे क्लियार आज इतना रखते गुडबाई स्टूडन